तो आज के स्टूरियल में हम email spoofing के बारे में पढ़ेंगे और इसको हम detail में पढ़ेंगे क्योंकि आपके course में अलग से दिया है तो हम इसमें पढ़ेंगे कि what is email spoofing email spoofing होता क्या है और कोई भी hacker है या कोई भी offender email spoofing करता ही क्यों है किस reasons से करता है और हम email spoofing को किन चीजो से कंट्रोल कर सकते है ways to control email spoofing तो यह email spoofing जो है वो एक cybercrime है खीके और यह 6th classification क्लासिफिकेशन हमने इसके पहले लेक्चर में देखे थे अब हम 6th classification देख तो email spoofing सबसे पहले तो होता क्या है तो simply कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि आपको एक mail है आपको लगे कि यार यह तो मे अपने कार्ट को रिन्यू करा लीजिए ने तो आपका क्रेडिट कार्ट ब्लॉक हो जाएगा और आप सोचेंगे है कई मेरा क्रेडिट कार्ट ब्लॉक नहीं हो जाएगा और आप उस email को फॉलो करके उस link पे क्लिक कर दें जो भी email में दी होई है तो actually आपको फिर बाद में आपको फ्रॉड और आपको बना लगे कि अरे यह bank यह mail को मेरे bank से आया यह नहीं था यह तो एक spoofed mail था यह original source नहीं आया था यह किसी hacker ने मुझे दिया था यह किसी criminal ने मुझे दिया था ठीक है तो email spoofing क्या होता है email spoofing is the act of sending email with the false sender address false मतला अन्नोन sender address यह unreal ठीक है तो email spoofing में क्या होता है कि email भेजते हैं कोई भी बन्दा email भेजेगा और वो कुछ जो sender address है वो गलत sender address से email भेजेगा और it tricks the recipient यह क्या करेगा जिसको भी email मिला है उसको trick करने के लिए वो sender का address बदल देगा और सामने वाले को लगेगा recipient को लगेगा कि जो उसको email आया है वो trusted trusted sources आया है यह वो जिसको जानता है उसने यह email दिया है पर असली में वो email क्या है fraud email है ठीक है अब जो email fraud email होता है उसको अपन बोलते है spoofed email तो spoofed email के definition क्या होती है spoofed email is the one that appears to originate from one source कि ऐसा कि अगर अपन को ऐसा लगे कि यह नहीं यह तो हमारे bank से आया है यह पीटीम से आ अपताव दिके बट एक्चली वो किसी और ने भेजा है आपको फसाने के लिए ठीक है अब इसको diagramatically समझते हैं हम कि कोई भी इनसान कोई भी इस पूपड email भेजने के पीछे उसके reason क्या हो सकते है ठीक है तो मान लो आपको यह email आया है और यह email का header मतलब कि sender का address change कर दिया दिया है ताकि वो लगे कि वो real source से आया है ठीक है तो यह क्या है यह spoofed email यह original source से नहीं आया है यह किसी fake sender से आया है तो यह तीन कारणों से उस fake sender ने email भेजा हो सकता है सबसे पहले तो आपको लगे कि this poofed email जो है आपके किसी friend से आया है एंटे न और अप उस मान लो कि आपका कोई पुराना friend है आपको लगओ को उसने ये email भ spoil जा है और उसमें कोई infected link को उसमें उस पर click करें तो आपके mobile phone और computer में virus फ Также जाए तो दूसरा reason क्या हो सकता है कि आपको ऐसा लगे कि यह जो email है वो मेरे CEO, company के CEO से आया है और वो मेरे company का कोई sensitive data मांग रहा है है न कोई information मांग रहा है और आप company के information उस email में reply कर दें ठीक है तो spoofed email from CEO requiring company sensitive data आपको company का sensitive data देना तो नहीं चाहिए बट आप इससे बेवकूफ बन जाए और उस पर company के data भेज दें उस email के ओपर ऐसा सोचके कि यह तो हमारे CEO से आया है उसके बाद spoofed email from bank asking for bank credentials और तो for example आपको इसा लगे कि यह जो email है वो मेरे bank से आया है और वो bank का username password change करने के लिए बोल रहा है मान लो तो एक तरिके से आप अपने credentials उस email में आप दे दोगे ठीक है तो यह example हो सकते हैं एक spoofed email के अब उसके बाद reason कोई भी hacker होगा या कोई भी spoofed email भेजेगा ही क्यों सबसे पहला सबसे पहला और एक common सा reason होता है कि हम sender address को change करके email भेजेंगे ही क्यों तो मान लो कि किसी को अपनी identity को hide करना है वो नहीं चाहता कि आपको पता लगे कि वो कौन है मान लो कि कोई particular बंदा है वो आपको को secret बताना चाहता है किसी बंदे के मामले में लेकिन वो यह नहीं चाहता है कि आपको पता लगे कि वो secret वो ही बता रहा है तो सबसे पहला reason क्या हो सकता है hiding the sender's true identity मतलब जो sender चाहता है कि वो मेरी identity hide हो जाए अब simply इस type के spoof email भेजने के लिए sender को क्या करना पड़ता है एक anonymous mail address को register करना anonymous मतलब mail address without any name ठीक है बिना किसी नाम का जो मतलब आप किसी को जानते नहीं हो कुछ भी ABC XYZ ऐसा mail address जो sender है वो register कर देगा और email उस mail address से send कर देगा उसके बाद second है कि pretend to be a trusted person जो offender होगा जो scammer होगा वो यह दिखाना चाहता है कि नहीं मैं तो trusted person हूँ for example कि आपको एक mail आया आपको लगी कि यह मेरे किसी दूर के दोस्त से आया है ठीक है और उसको बहुत जादा पैसो की ज़रूरत है और आप उसमें पैसे send कर दे तो scammer use spoof email to pretend to be like a friend or colleague asking for a money for personal information तो scammer क्या करेंगे ऐसा मतलब pretend करेंगे कि वो एक trusted person है और आपसे पैसो की सकते हैं उसके बाद spoof email भेजने का थर्ड रीजन क्या हो सकता है कि scammers को pretend करना है कि email जो है वो trusted organization से आया है for example आपके bank से आया है spoof email can come from financial institution in order to get bank detail और credit card details कि कि किसी particular organization bank से आया है आपकी company से आया है अब इसका reason क्या हो सकता है कि कि किसी भी इंसान को आपके credit card details चाहिए या bank की details चाहिए तो वो एक spoofed fake email भेज सकता है उसके बाद to spoil the reputation of sender यह भी एक common reason है कि spoofed email भेजते हैं लोग तो अगर किसी भी इंसान को किसी दूसरी इंसान की organization की reputation को spoil करना है तो वो उस organization या individual के नाम पे गलत-गलत content से मताब spoofed email भेज सकता है email spoofing can all be used to spoil the reputation of person or organization इससे क्या होगी हो person or organization की reputation बहुत खराब हो सकती है उसके बाद to spread malware तो आपके device को harm करने के लिए भी spoofed email भेज सकते हैं for example आपके पास एक spoofed email आया एक fake email आया उसमें एक attachment है और उसके attachment में लिखावा है कि यह आपके transaction का attachment है आप उसको open करो जैसे ही आप उस attachment को open करेंगे तो क्या होगा कि एक type का malware एक type का virus जैसे कि ransomware वो आपके computer में फैल जाएगा और आपके computer को harm कर देगा तो यह भी एक reason होता है कि लोग fake email बेजते हैं अब यह तो हो गई कि लोग भेजते क्यों हैं अब अपन को यह देखना है कि हम email spoofing को stop कैसे कर सकते हैं हम इसको रोक कैसे सकते हैं तो सबसे पहले अगर आपको अपने computer network में पढ़ा है कि नहीं जो email सेंड करने के लिए SMTP protocol का use होता है simple mail transfer protocol SMTP protocol क्या protocol मतलब set of rules एसे set of rules और email send करने में काम है कोई से भी email service हो जिसे हो गया Gmail हो गया या outlook हो गया वो यह generally SMTP protocol का ही use करते है email send करने के लिए है ना और यह SMTP protocol कोई authentication mechanism provide नहीं करता है कोई भी email भेज सकता है तो अगर आपको कोई email भेज रहा है तो यह receive करने के बाद यह protocol में ऐसे कोई भी rule नहीं रहते है कि वो sender को authenticate करें तो SMTP protocol के थूँ यह impossible हो जाता है कि spoofed email को identify करना तो to send email email send करने के लिए SMTP protocol is used ठीक है SMTP does not provide authentication mechanism SMTP protocol authentication mechanism provide नहीं करता है तो it is not possible to identify spoofed email यह तो हम SMTP protocol जो generally use होता है इसे spoofed email को identify नहीं कर सकते हैं अब अगर spoofed email को identify करना है और extra layer of security provide करना है आपके email service provider को तो उसे इन तीन तीन चीजों में से कुछ ना कुछ तो उसके service में implement करना पड़ेगा अब गूगल को अगर extra security provide करना है तो उसको sender policy framework SPF वो क्या कर सकता है यह SPF को install कर सकता है ठीक है अब यह जो tools इंस्टॉल करेंगे वो हम नहीं कर सकते है as a user हम नहीं करेंगे जो जिसकी email service हम यूज कर रहें जैसे कि Gmail वाला हो गया Outlook हो गया Microsoft वाला वो ही इन extra features को install करेगा sender policy framework domain key identified mail और reporting and conformance तो the email service provider need to implement additional measure to counter the spoofing email spoofing ठीक है और यह तीन चीजे वो implement कर सकता है तो अगर आपको मेरे notes simple लग रहे है तो मेरे चैनल को subscribe और मेरे video को like करना तो अगले lecture में मिलते है आज के लिए बस इतना ही Thank you